एक बार फिर से स्वागत है Ghatna Chakra में। हम चर्चा करेंगे अब चीन और भारत के रिश्तों की। चीन के प्रधानमंत्री हिंदुस्तान से उन्होंने तीन दिन का उनका यात्रा समाप्त हो गया, लेकिन जाते हुए उन्होंने चीफ भारत को कहा नमस्ते इंडिया, और कहा है कि भारत की जो भी उनकी चिंताएँ हैं, जो कंसर्न्स हैं, उनको दूर किया जाएगा, चाहे वो नदियों का हो, चाहे वो व्यापारिक असंतुलन हो, व्यापार में जो असंतुलन है वो हो, या फिर सीमा पे विवाद का हो। तमाम बातें उन्होंने सकारात्मक की, लेकिन बातों का, इन बातों को आगे ले जाने में जो चीज़ें आगे जाएंगी उसमें कितना, क्या लगता है दादा, आपसे पूछना चाहेंगे कि जो बातें उन्होंने की, ये बातें पहले भी चीन के तरफ से हुई है, ये शायद पहली बार नहीं है। और भारत और चीन के रिश्तों में अगर आप देखेंगे बातचीत को तो वो बहुत अच्छा होता है हमेशा। एक सकारात्मक माहौल कहते हैं, उसमें हमने बातचीत की है, हम आगे एक्सपर्ट ग्रुप बनाएंगे, हमारे विशेषज्ञ उस पर बैठेंगे और हम एक अच्छे माहौल क्रिएट करेंगे, हम एक अच्छे पड़ोसी की तरह रहेंगे, हमारे पड़ोसी के साथ हमारे ट्रेड और व्यापार बढ़ने चाहिए। ये तमाम अच्छी अच्छी बातें होती है। एक बार फिर चीन के प्रधानमंत्री आए, अच्छी बातें उन्होंने की है, बहुत अच्छी बातें की है।
बातें जो है, मैं दोनों के बातचीत की स्वागत करता हूँ और जिस ढंग की बातचीत हुई दोस्ती की, जिस ढंग की बातचीत हुई एक दूसरे को सहायता करने की, बहुत सारे बात इसमें हुई है। लेकिन हमें जो डर है कि आजकल एक नई चीज़ चालू हुई है पूरे बाजार में, use and throw.
जी। Ji, market economy का ये
मार्केट इकोनॉमी का ये है यूज एंड थ्रो। तो यहाँ हम कह के गए, अच्छी बात कह के गए, और फिर जाके वही जो जो चीज़ इससे पहले हुआ कि ब्रह्मपुत्र की डैम लेके हमारे साथ पहले झगड़ा थी, वो बात को वो बात को दोहराया गया।
अरुणाचल प्रदेश को लेकर अलग हुआ, सीमावर्ती में अलग हुआ।
तिब्बत के तिब्बत वाले बात है, जैसा भी हो तिब्बत वाली बात रह जाएगी। हमारे देश के अंदर जो उन्होंने आए थे, इससे पहले भी उन्होंने बासठ की अगर हो तो बासठ की पूर्ति, पचास साल की पूर्ति इस बार मनाली बनाने के बाद उन्होंने आया। अब कहना सीमा को हम देखेंगे। अब ये देखने वाली बात है या उसको रखने वाली बात, हाँ मतलब आ, जो है कि कथनी और करनी की बात, वो तो देखना पड़ेगा आगे जाके क्या होगा नहीं होगा। बाकी जो है कि जहाँ तक उन्होंने अनुभव जो है कि जब एक देश
अनुभव क्या कहता है? आपने बहुत, आपने लगातार भारत और चीन के बासठ के बाद के तमाम जितने भी बातचीत हुए हैं, संबंध हुए, आपने तमाम चीजों को देखा है।
चीज सभी देखें,
हालांकि बासठ के बाद कोई युद्ध नहीं हुआ, ये भी एक सच्चाई है, इसको भी आप इसको नकारा नहीं, लेकिन जिस तरह से चीन का रुख है,
देखिए <clears throat> युद्ध जो है उस टाइम भी युद्ध उतना नहीं हुआ था, बासठ में भी अगर हम देखें तो मतलब हाथापाई हुई वो अलग चीज़ है, और बाद में दोनों फिर भाईचारा के साथ हट गए। लेकिन इतना नज़दीक हम लोग हैं कि कभी कौन कहाँ कैसे अनुप्रवेश कर लेते हैं, जिसकी जानकारी हमारे जहाँ जहाँ कमियाँ की बात है कि वो थोड़ा ही करेंगे। अब देखिए हमारे अंदर जितने चले आए थे और हम जितनी उसको देर से जब हमारे पास खबर आई कि हम इतना तक चले आए, ये तो भाई इनको रोकना ना रोकना इसके लिए जो मानसिक मानसिकता होना चाहिए वो देखें देखा जाए। अब तो उन्होंने क्या किया क्या देखा जाए क्या होता है नहीं होता है।
शकील साहब।
लेकिन जहाँ तक व्यापारिक बात है, इसमें भी मैं देख रहा हूँ कि चीन की जो चीज़ें हैं वो हमारे देश के अंदर बहुत पहले से ही अंदर आ चुकी है।
जी।
असंतुलन की बात है कि हमारे देश की इंडस्ट्री साथ साथ मार खा रही है। जैसा देखिए मेडिसिन की जो है उसमें चीन जो जितनी
जी, व्यापार के एक जो बड़ा सवाल है शकील साहब कि can you trust चीन? क्या आप चीन के ऊपर पड़ोसी हैं? जितनी बात अच्छी अच्छी बात हुई है उस पर आप कितना विश्वास कर सकते हैं एक राष्ट्र के रूप में अगर देखें तो?
देखिए, दो मजबूत एशिया के ये देश हैं और ये दोनों शक्तिशाली हैं।
मुल्क है। जी।
ऐसा नहीं है कि चीन बहुत शक्तिशाली है और हम बहुत कमज़ोर, हम बहुत पीछे हैं, ऐसा भी नहीं है। और युद्ध पावर भी दोनों के अंदर पूरी तरह से है। तो ऐसी परिस्थितियों में तो आप समझिए चेक एंड बैलेंस जो राजनीति होती है या जो थ्योरी है चेक एंड बैलेंस में, युद्ध से हम दोनों देश को तो दूर रहना ही पड़ेगा और हैं भी, इसीलिए युद्ध से दूर हैं कि अगर दोनों शक्तिशाली देश अगर अब भिड़ते हैं, बासठ नहीं है अब, तो पूरे विनाश की परिस्थिति बन सकती है दोनों देशों के लिए।
जी। जी। जी।
तो इसलिए एक ही रास्ता होता है ऐसी परिस्थितियों में, डिस्कशन।
आप ये कह रहे हैं जो चीन के प्रधानमंत्री ने कहा है कि सीमा समस्या का समाधान करने की समझ दोनों देशों में है, आप उसी बात को आप ये मानते हैं?
नहीं, उनकी बात को नहीं, हम दोनों शक्तिशाली हैं, इस बात को दोनों समझते हैं कि ये युद्ध के जरिया हम
जी। अभी क्या वाकई क्या क्या वाकई वाकई भारत शक्तिशाली है दादा चीन के मुकाबले में?
अब जब शकील साहब कह रहे हैं और मुश्किल ये है कि भाई देश अपनी है, कमजोरी कहेंगे तो हम सभी कमज़ोर होता है, लेकिन कमजोरी है, कमजोरी है,
नहीं, अगर तुलना की जाए कमजोरी है या नहीं है,
नहीं नहीं
कमजोरी है।
क्या हम उस
कम
देखिए
पॉइंट से बात करते हैं चीन के साथ?
यहाँ कंपेयर की बात तो
अगर
नहीं नहीं,
यहाँ है नहीं ना, आप तो
कंपेयर करें,
चीन के साथ हम जब
बात तो पूरी होने नहीं
देखिए मैं
बात करते हैं,
देते हैं।
बता रहा हूँ, एक बात सुनिए,
सवाल इसका है कि चीन के साथ जब आप बात करते हैं तो क्या ये एप्पल टू एप्पल होता है, इक्वल होता है, या आप
एक एक चीज़ है, कोई देश की कोई आता है यहाँ तो उनके टीम आते हैं, उनके एक नहीं।
जी।
हम जाके एक बिन बुला बुलाने गए थे, आप पता है कि इस बार की हमारे तरफ से उनके बुलाने के लिए वहाँ गया बहुत सारे, ऐसा कभी इससे पहले हुआ नहीं। कमजोरी अगर नहीं होगा तो किसी की अनुप्रवेश की बात आती नहीं है, कहीं ना कहीं कमजोरी है। और दूसरी बात है, ये हमको आज़ादी मिलने से बाद उनको आज़ादी मिली, आप तो इतना मानोगे कि भाई इतनी साल में उन्होंने जितना तरक्की की और पूरे देश भर में, दुनिया भर में जैसा उन्होंने थोड़ा बहुत ये कर रहे, हम उसमें से पीछे हैं। ये तो मानना ही पड़ेगा। तो अगर दुर्बल हम आर्थिक दिक से हो या दूसरे दिक से हो, हम दुर्बल है, हम उतना कर नहीं पाए। हमारे खुफिया एजेंसी हो या नहीं तो दुर्बल थोड़ा है, मानने में कोई अस्वीकार नहीं है, लेकिन शक्तिशाली अगर हम नहीं होंगे, खाली बातों में अगर मान जाए कि भाई वो कहा है नहीं करेंगे तो इसीलिए हमारा अगर हो तो डिफेंस की फैक्ट्री में फिर वही जैसे
अगर अगर आप दो और दो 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 और हम जो चीन के प्रधानमंत्री ने कहा है कि दूर का रिश्तेदार उतना अहम नहीं हो सकता जितना नज़दीक का पड़ोसी।
अस्त्र शस्त्र ना बना के बाल्टी बनाए।
शकील साहब आपसे पूछेंगे कैसे इस देखते हैं इस
नहीं, सबसे बड़ी बात यह है कि मैं तो जो बात कर रहा था उसी बीच में आपने टोक दिया।
जी।
मैं कह रहा हूँ भारत और चीन को हम कंपैरेटिव स्टडी तो इस इस टेबल पर बैठ के कर रहे नहीं कि मेरे पास कितने टैंक हैं, आपके पास कितने टैंक हैं, हम कितने कमज़ोर हैं, मेरे पास खून कितना है और आपके पास नहीं है। नहीं दो शक्तिशाली देश हैं और भारत भी एक शक्तिशाली देश है जो चीन को भी समझ नहीं है कि वो मसल देंगे, कुचल देंगे हमको, ऐसा कुछ नहीं है, उन्हें भी पता है। अब जो हमारे सीमा विवाद हैं कोई आज के नहीं है, उसमें वो छेड़छाड़ करते रहते हैं, उनका उसमें राजनीतिक लाभ लेने का जो अभिलाषा है वो बराबर आगे बढ़ते रहते हैं और छेड़छाड़ करते हैं। लेकिन आप इसको सच्चाई को देखें, नहीं राजनीति का आर्थिक या जो उनके सीमा विवाद सिर्फ भारत के साथ नहीं है, उनके कंट्री जिनके बॉर्डर जिन जिन देशों से मिल रहे हैं सब जगह उनका विवाद है चीन का, ऐसा नहीं कि सिर्फ भारत के साथ है।
आर्थिक लाभ लेने का। जी। जी।
तो वो भारत के साथ भी वो विवाद है, लेकिन हम गहरी नजर रखते हैं और अच्छी शुरुआत या अच्छी आगे के का बढ़ रही है माहौल है, तो ये माहौल को हम खत्म नहीं कर सकते हैं, ये डिप्लोमेसी ऐसी नहीं है।
अच्छे रास्ते पे हैं, सही रास्ते में। दादा आखिर आखिर में बिल्कुल कि उन्होंने कहा है कि भारत और चीन एक नेचुरल एलाइज है। नैसर्गिक उन्होंने कहा है कि सहयोगी है एक दूसरे के बिना यह सहयोग जो है नेचुरल है।
ये बात सही है, अगर मन से कहे, ये तो सही बात है कि भारत चीन जो है मतलब हमारे साथ जितनी सारी naturally वो ये देखिए, पाकिस्तान के साथ भी जो है, पाकिस्तान तो भारत से ही टूट कर उधर गया है।
जी। It's a naturally close culturally naturally जी। बिल्कुल।
तो इसी ढंग से अगर विचार करें तो सभी हमारे जो है नेचुरल इसमें से सब भाईचारे के साथ होना चाहिए, लेकिन वो हमारे नहीं हो रही है।
जी।
दूसरी बहुत सारे कारण कारण उन्होंने कुछ बताया, राजनीतिक हो ये वो, इसके लिए जो हो रहा है ये हो ही रहा है। लेकिन हमें दोनों चीज़ें दिखाना पड़ेगा, वो भी दोस्ती के रास्ता भी खोल के रखना पड़ेगा, दूसरी साइड की हमारे देश की जनता को अपने बचाने के लिए, अपने बचाने को लिए इसके भी देश की सुरक्षा के लिए सबको तैयार भी करना पड़ेगा, लगातार अपने को भी तैयार करना पड़ेगा।
जी। अपनी अपनी अपने आप को शक्तिशाली भी बनाना बनाना पड़ेगा। लगातार अपने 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 तमाम जो तैयारियाँ हैं चाहे वो आर्थिक आर्थिक दृष्टिकोण से हो व्यापारिक संतुलन बनाने के दृष्टिकोण से हो वो करते रहना पड़ेगा।
ये दोनों, हाँ हाँ, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो है कि वो जनता की शक्ति जो हम जिसमें कहते हैं, वो जनता की शक्ति हो, मतलब हिम्मत हो, जी जो हिम्मत हमने देखा था बासठ में, जो हिम्मत हमने देखा था इकहत्तर में, दिन दिन अगर उसको बिना खाए हुए, बिना स्वास्थ्य, बिना इससे जो देश चल रही है जिस ढंग से, अगर ऐसा कमज़ोर हो जाएगा तो हमें वो शकील साहब जो है वो बात सही है।
जी। चलिए। जी। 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 जो शकील साहब कह रहे हैं चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दादा, शकील साहब बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।